17 नवंबर भोपाल करेगा वोट। 17 नवंबर भोपाल करेगा वोट।
मेरा नाम संदीप श्रीवास्तव है और मैं जिला पंचायत भोपाल में एपीओ के पद पर हूँ और स्वीप कार्यक्रम में सहायक नोडल हूँ।
आप बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं क्योंकि ये बहुत ही लोकतंत्र का जब उत्सव आता है तो हमारी जिम्मेदारी बहुत बढ़ जाती है और चुनाव आयोग की तरफ से आप ये स्वीप गतिविधियों में सक्रिय हैं। कौन कौन से कार्यक्रम आपने इस लोगों को जागरूक करने के लिए इस बार चलाए हैं?
हम लोग लगातार अभियान चला रहे हैं क्योंकि भोपाल ज़िले का वोटिंग परसेंटेज बहुत डाउन रहा था, लास्ट टाइम 65 परसेंट रहा था। इस बार हमें उम्मीद है कि जो हमारी लगातार एक्टिविटीज़ हुई है उसके माध्यम से वोटिंग परसेंटेज बढ़ेगा और ऐसे वोटिंग पर ऐसे अपने मतदान केंद्र जहाँ पर वोटिंग परसेंटेज डाउन रहा था वहाँ पे लगातार फ्लैश मॉब, नुक्कड़ नाटक, डोर टू डोर और लोग जा जाके आह्वान भी कर रहे हैं, लोगों से अपील भी कर रहे हैं कि अधिक से अधिक संख्या में वोट डालें।
ज़्यादा पढ़ाई जिन्होंने नहीं की है उन एरियाज़ में आप गए हैं, वहाँ पर आपने क्या बताने की कोशिश की है कि हमारा वोट डालने का जो अधिकार है कितना महत्वपूर्ण है?
सभी महाविद्यालय में हमारे सभी महाविद्यालय में हमारे कैंपस एम्बेसडर नियुक्त हैं और सभी महाविद्यालयों के माध्यम से जो कैंपस एम्बेसडर जो हमारे एरियाज़ हैं उनमें जा रहे हैं, पूरी रैली बना के जाते हैं, पूरे वहाँ पे कैंपेन कर रहे हैं और लोगों को अवेयर कर रहे हैं।
आपने अलग अलग तरीके की साइकिल रैली, बाइक रैली भी की हैं और केबीसी की तरफ से कुछ अलग कार्यक्रम भी किए हैं, नुक्कड़ नाटक भी किए हैं। किस तरह के कार्यक्रमों में आपको ज़्यादा सपोर्ट मिला है जनता का?
लगातार हम लोगों का अपने कार्निवल्स भी हुआ, रैली भी हुआ, बाइक रैली भी हुआ, मतलब जो लोगों को पता नहीं थी अब उन लोगों को भी पता चला सत्रह तारीख को वोट डालना है हमें। मतलब चाहे वो ठेले वाले व्यक्ति से बात करना हो, चाहे शॉपकीपर्स हो, चाहे हमारे गोविंदपुरा का इंडस्ट्रियल एरिया हो, चाहे बैरागढ़ का मार्केट हो, दस नंबर मार्केट हो, अपना पुराना भोपाल हो, सारे एरिया कवर करें हम लोगों ने। और लगातार मुहिम चल रही है कि सब लोगों को जो तारीख है सत्रह तारीख बिल्कुल सेव हो जाए, वो तारीख में अपना मतदान अवश्य करें।
अब चूँकि बहुत कम समय रह गया है और सत्रह तारीख बहुत नज़दीक है, तो ऐसे अंतिम क्षणों में आप किस प्रकार की एक्टिविटीज़ कर रहे हैं ताकि और भी वोटर सक्रिय हो जाएं और पहुंच जाएं मतदान केंद्र पर मतदान करने के लिए?
अभी लगातार हमारे बीएलओ घर घर जाके वोटर स्लिप दे रहे हैं। वोटर स्लिप के माध्यम से वो आह्वान भी कर रहे हैं और आमंत्रण पत्र भी दे रहे हैं, पीले चावल भी दे रहे हैं। आंगनबाड़ी की कार्यकर्ताएं गाँव में जा रही हैं, वो लोगों से अपील कर रही हैं कि सत्रह तारीख को वोट अवश्य करें।
आपने शादी की कार्ड की तर्ज पर एक मतदान देने का भी एक कार्ड छपवाया है, वो अपने आप में कितना अनूठा है?
बहुत अनूठा है और सभी ने उसको बहुत सराहनीय करा है। और एक और एक अभिनव पहल हुई है कि कई कॉलेज स्कूलों के बच्चों ने अपने माता पिता को पेरेंट पेरेंट्स के लिए एक पाती भी लिखी है, जिसमें उन्होंने आग्रह किया है कि मम्मी पापा हमें इस बार दिवाली पर कोई त्यौहार बहुत गिफ्ट नहीं चाहिए, आप अपना मतदान अवश्य करें, ये हमें गिफ्ट के स्वरूप में चाहिए।
तो स्वीप के सहायक नोडल होने के नाते आप क्या कहना चाहते हैं, क्या संदेश है आपका?
मैं सभी भोपाल वासियों से अपील करता हूं कि सत्रह तारीख को बढ़ चढ़कर हिस्सा लें और अपने मत का प्रयोग करें और भोपाल को नंबर वन वोटिंग में बनाएं।
Thank you so much.
नमस्कार, मैं डॉक्टर उषा खरे, प्रिंसिपल हूँ शासकीय कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय जहांगीराबाद भोपाल में।
नमस्कार, मैं हूँ अपेक्षा डबराल, मिसेस मध्य प्रदेश 2022, Mrs India Empress of the Nation 2023 और अब यूनिवर्सल वुमेन इंडिया 2024।
सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। मैं Shivam Mishra, national youth awardee.
Usha ji, आपसे जानना चाहता हूँ कि लोकतंत्र का महोत्सव है 17 नवंबर को और इस संबंध में लगातार चुनाव आयोग की तरफ से स्वीप गतिविधियां चलाई जा रही हैं, जागरूक लोगों को किया जा रहा है और आप उन रोल मॉडल्स में से हैं जिन्हें बच्चे एक न केवल अच्छी शिक्षिका के रूप में जानते हैं बल्कि ये भी जानते हैं कि आप लगातार सामाजिक गतिविधियों में भी जुड़ी होती हैं। बताएं कि ये लोकतंत्र का उत्सव जो आया है आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है और आपकी इसमें क्या महत्वपूर्ण भूमिका है?
जी, चूँकि मैं बच्चों से, समाज से, अभिभावकों से, सभी से पूरी तरह जुड़ी हुई हूँ, तो मेरे लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये महापर्व है। इस महापर्व में हम लोगों का ये रहता है कि जब हमको ये कितना बड़ा अधिकार मिला हुआ है मतदान करने का, तो उससे वंचित हम क्यों रहें और क्यों होना चाहिए। तो हम लोगों ने एक बच्चों के माध्यम से कैंपेन चलाया हुआ है। हर बच्चे को जिम्मेदारी दी है कि वो अपने माता पिता को, अगर यदि माता पिता आनाकानी करते हैं वोट डालने से, तो वो उनको मोटिवेट करे, उनको सहयोग दे, साथ जाए और ज़बरदस्ती करके वोट डलवाए, अपनी दादियों नानियों को सभी को सपोर्ट करे और जाकर उनको मार मतलब इस तरीके से कि वोट डालना सबका अधिकार भी है और कर्तव्य भी है।
हम्म। अपेक्षा जी, आपने भी लगातार इन गतिविधियों में सक्रियता से हिस्सा लिया है। आपने क्या देखा है कि जो जागरूकता गतिविधियां चलाई जा रही हैं उनका कितना असर हो रहा है लोगों को और वो कितना एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ये वोट देना हमारा एक अधिकार है?
बिल्कुल, देखिए, जागरूकता ही सबसे पहला स्टेप होता है, चाहे वो कोई भी इनिशिएटिव हो। और क्योंकि मेरा टाइटल मिसेस का है तो मैं तो महिलाओं का नेतृत्व कर रही हूँ और मैं यही चाहूँगी कि जितनी भी महिलाएं हैं भोपाल की, मध्य प्रदेश की, वो घरों से बाहर निकलें और इस बार अपने सुपर पावर का पूरा पूरा उपयोग करें। अ, हमारे जो पुरुष वर्ग हैं वो तो बहुत बढ़ चढ़ के वोटिंग करते ही हैं हमेशा, लेकिन कंधे से कंधा मिलाकर मुझे लगता है इस बार महिलाओं को भी अ, अपने होने का एक एहसास दिलाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
गणतंत्र में हम लोग हैं और ये हमारा सबसे बड़ा पावर है, सबसे बड़ी शक्ति है। और आपका वोटर आईडी सिर्फ आपका आइडेंटिटी कार्ड नहीं है, इसका उपयोग आपको 17 नवंबर को करना ही है।
हम्म।
चाहे कुछ भी हो जाए, आप जाएं, अपने परिवार को साथ लेकर जाएं, आस पड़ोस में जो लोग हैं उन्हें साथ लेकर जाएं और एक्सपोनेंशियल वोटिंग करें इस बार और एक रिकॉर्ड कायम करें कि मध्य प्रदेश ने शत प्रतिशत वोटिंग कर कर एक इतिहास रचा है।
बिल्कुल, शत प्रतिशत वोटिंग कर कर इतिहास बनाना है इस बार मध्य प्रदेश को। और शिवम भी उसमें लगातार सक्रिय हैं, एक आइकॉन के रूप में वो भी अपनी भूमिका निभा रहे हैं। आप युवा पीढ़ी का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और भारत युवाओं का देश है। मध्य प्रदेश में भी युवाओं की भागीदारी बहुत ज़्यादा है। आपने क्या अपनी तरफ से कोशिश की है लोगों को जागरूक करने के लिए, विशेष रूप से यूथ को?
देखिए, जो हमारे जिला प्रशासन है लगातार ऐसी गतिविधियां कर रही हैं जिसके माध्यम से हम युवाओं को ऐसा गर्व करा सकें कि वो एक मतदाता के रूप में गर्व करें। और जहाँ तक बात है युवा मतदाता की, तो वाकई में हमारे देश का जो मतदाता है वो काफ़ी सशक्त है और वो लोग लगातार जाके वोटिंग करते हैं। और हम लोग इस बार ऐसी अनेकों गतिविधियाँ खासतौर पर युवाओं के बीच हमने महाविद्यालयों के बीच में करी हैं, जिसके माध्यम से स्लोगन्स की राइटिंग के माध्यम से हो, चाहे ड्रामा हो, हम लोग नुक्कड़ नाटक करते हैं। ऐसी कई गतिविधियाँ, ऐसा हमने अभी एक बहुत अच्छा कार्यक्रम किया केबीसी की तर्ज पे हम लोगों ने डीबी मॉल में कार्यक्रम किया, जिसके माध्यम से लोगों के बीच में एक मैसेज जाना कि जो लोग इस त्यौहार को केवल एक छुट्टी के रूप में लेते हैं कि भाई वोटिंग का डे है, छुट्टी है, दूसरी चीज़ें हम लोग करेंगे। तो उसके माध्यम से जैसा कि हम लोग देखते हैं कि युवा ज़्यादातर सोशल मीडिया पे एक्टिव रहते हैं, तो हम लोग ऐसे ही सोशल मीडिया पे कैंपेन चल, चला रहे हैं ताकि युवा, यूथ चला बूथ, इस तरीके से हम लोग कैप्शन दे रहे हैं, हैशटैग्स लगा के हम लोग सोशल मीडिया पर हम खासतौर पर जो हमारा यूथ है हम उसको मोटिवेट कर रहे हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जाकर मतदान में मतदान करें। केवल मतदान ही नहीं, हमारे साथ ऐसे कई वॉलंटियर्स हैं जो ऐसे बूथों पर जाके जो हमारे निःशक्त हैं, हमारे दिव्यांग साथी हैं, उनकी भी मदद कर रहे हैं जाके, चाहे वो व्हील चेयर से उनको मतदान केंद्र तक ले जाने की बात हो या जो 80 परसेंट से ज़्यादा भी हमारे वोटर्स थे, इस बार बहुत अच्छी सुविधा इलेक्शन कमीशन ने दी है घर पे वोटिंग करने की, तो उनको कैसे उन तक ये जानकारी पहुँचाए कि भाई हम आपके लिए एक सुविधा हम लोग लाए हैं, तो वो फॉर्म भरने की भी हम लोग उसमें हम लोगों ने मदद की।
हम्म। हम्म। मतलब यथासंभव आपकी कोशिश ये है कि ये मैसेज सब तक पहुँचे कि वोट हमारा अधिकार है और हमें किसी भी हालत में वोट ज़रूर देना है। उषा, एक सवाल मेरे मन में ये आ रहा है कि अभी भी वो सोच लोगों के मन से हटी नहीं है कि मेरे एक वोट से क्या होगा, तो इसे आप कैसे कन्विंस कर रही हैं लोगों को कि वो अपने एक एक वोट की कीमत को समझें?
देखिए, बूंद बूंद से घट भरता है। इसी प्रकार एक एक वोट से आपका प्रजा लोकतंत्र बनता है, अच्छी सरकार बनती है, देश का विकास होता है।
हम्म।
ऐसी बातों के लिए हम लोगों ने पालक शिक्षकों की सबकी बैठकें भी की हैं और बच्चों के माध्यम से बच्चों से एक चिट्ठी लिखवाई है कि अपने माता पिता को चिट्ठी लिखो, शपथ इत्यादि के कार्यक्रम, पेंटिंग और और भी कई प्रोग्राम जो स्कूल में यथासंभव हमसे हो सके हम लोगों ने बच्चों के माध्यम से किए हैं।
जी।
और हमारे संपर्क में चाहे सोशल मीडिया के माध्यम से हो, चाहे किसी भी प्रकार से जितने लोग भी आ रहे हैं, हम लोग निरंतर प्रयास कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि सभी लोग एन कैन प्रकार बूथ तक पहुँचे और अपना अमूल्य मत देकर अपना कर्तव्य पूरा करें।
वाह। अपेक्षा जी, आप जिन इलाकों में पहुँची हैं, आपने महिलाओं को बहुत विशेष रूप से जागरूक किया है, तो क्या उनके माध्यम से निकल कर सामने आया जब आपने उनको बताया कि वोट डालना हमारा अधिकार है और पाँच साल में ये त्यौहार आता है जब हम अपने उंगली की जो कीमत है वो दिखा सकते हैं?
बिल्कुल, देखिए महिलाएँ जो हैं वो तो घर की होम मिनिस्टर हैं ही, घर संभालती हैं, और अगर उन्हें ये एक अपॉर्चुनिटी मिली है कि अब आप इंडिविजुअली अपना वोट देकर अपना पावर you know अपने पावर से एक सरकार खड़ी कर सकते हैं, तो क्यों ना उस पावर का इस्तेमाल किया जाए।
हम्म।
तो घर में सिर्फ you know रहने से अच्छा आप बाहर निकल कर अपने पावर का उपयोग करें। तो वैसे भी महिलाएं सशक्त हैं, अब वो घर तक कन्फाइन नहीं रही हैं। मैम एक एग्जाम्पल हैं और बहुत सारे और महिलाएं हैं जो कि you know outreach programmes कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमें सिर्फ एक इनिशिएटिव लेना था। आ, महिलाओं को पता है उनका अधिकार क्या है, उन्हें सिर्फ एक मोटिवेशन देना था कि ज़रूर आप जाएं और वोटिंग करें। मुझे पूरा पूरा विश्वास है कि इस बार पॉपुलेशन जो भी है मैक्सिमम परसेंटेज में जाकर वोटिंग करेगी और अपना दायित्व ज़रूर ज़रूर निभाएगी।
चुनाव आयोग की तरफ से आपको किस प्रकार का सपोर्ट मिला है मैडम? एज ए आइकॉन आप काम कर रही हैं, उन उन्होंने आपसे जो अ, मतलब उम्मीद रखी है उसको कितना आप पूरे करने की कोशिश कर रही हैं?
पहले मैं पहले तो मैं चुनाव आयोग का धन्यवाद करूंगी कि उन लोगों ने हम लोगों को हमारे पूर्व में किए गए कामों को आकलन करके इस लायक समझा कि हम उनके काम आ सकते हैं। दूसरा, हम सेल्फ मोटिवेटेड हैं कि यदि हमें कोई जिम्मेदारी मिली हुई है तो हम उसको शत प्रतिशत पूरी तरह निभा रहे हैं और निभाने की कोशिश में हम लोग जितना भी बन पड़ रहा है हमसे। अभी मैंने केबीसी कलेक्टर साहब के साथ केबीसी खेला, उसमें जितने भी क्वेश्चंस ऐसे थे जिनकी जानकारियाँ देना बहुत ज़रूरी है, समाज तक पहुंचनी चाहिए, वो सारे क्वेश्चंस को लेके केबीसी बनवाया, खिलाया।
हम्म।
फिर स्कूल में भी बच्चों के जागरूकता के प्रोग्राम हम लोग जो चला रहे हैं, तो मुझे लग रहा है परिवर्तन तो आ रहा है। पर एक चीज़ और मैं कहूँगी कि हम लोगों को फील्ड में काम करने के बाद ये थोड़ा अभी भी आया कि जन जन तक जो बुजुर्ग लोग हैं ना, एक नया काम शुरू हुआ था कि उनके घर जाके वोटिंग होगी, पर जो लोग वंचित रह गए हैं फॉर्म समय पर जमा करने से, आज वो कई पेरेंट्स ऐसे हैं, कई बुजुर्ग ऐसे हैं जो कह रहे हैं अरे हम तो नहीं जा पाएंगे।
हम्म हम्म।
तो मुझे लगता है आज आपके माध्यम से मेरी बात पहुँचनी चाहिए कि अगर ऐसे कोई बुजुर्ग हैं जिनके असमर्थ हैं और जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा और वो वोटिंग के लिए नहीं जा रहे, तो इन दो चार दिन जो हमारे पास बचे हैं उनको व्हील चेयर वगैरह की सुविधा ऐसी मिलनी चाहिए कि वो लोग जाकर अपना अमूल्य मत दे सकें।
हम्म। शिवम, चुनाव आयोग के कौन कौन से निर्देशों को आपने ध्यान में रखकर ये कैंपेन में काम किया है और लोगों को कन्विंस किया है वोट देने के लिए?
देखिए, हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश रहती है कि हमारे प्रदेश में, हमारे ज़िले में सब ज़्यादा से ज़्यादा जो मतदाता हैं वो अपने बूथों तक पहुँचे। इसको लेके हम लोगों ने बहुत सारी सुविधाएं निर्वाचन आयोग द्वारा दी जा रही हैं, जैसे कि हर मतदान केंद्र में पानी की व्यवस्था हम लोग कर रहे हैं। हर मतदान केंद्र में कोशिश कर रहे हैं कि लाइट की प्रॉपर व्यवस्था हो, हमारे व्हील चेयर्स अवेलेबल हों, हमारे दिव्यांग फ्रेंडली हम लोग मतदान केंद्र बना रहे हैं। लोगों को एक तरीके से त्यौहार के रूप में ये मतदान को पर्व को मनाएं, इस तरीके के लेके हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं। सोचते हैं कहीं ना कहीं कोई भी ऐसी व्यवस्था ना रहे, इसको लेके हम लोग लगातार निर्वाचन आयोग के जो भी निर्देश आते हैं उसके अनुरूप हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं।
हम्म।
कोशिश करते हैं कि इन गतिविधियों में जो हमारे ज़्यादातर युवा साथी हैं वो आगे चढ़ के आए और हमारे जो दिव्यांग हैं, वरिष्ठ लोग हैं, उनकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद करें। और ऐसे कैंपेन्स हम लोग लगातार चलाते हैं। इससे पहले हम लोगों ने चलाए थे जब नाम जुड़ने की अंतिम तारीख थी, तो उससे पहले हम लोगों ने महाविद्यालय स्तर पर ऐसे कई आयोजन युवाओं के बीच में किए थे।
बिल्कुल।
और हमारे परिवार में केवल युवा ही नहीं, हम लोग बच्चों से लेके भी ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं कि अपने पेरेंट्स को वो लोग चिट्ठी लिख रहे हैं कि पापा इस बार मतदान अवश्य करना है।
हम्म।
तो ऐसे रोचक तरीके से हम लोग कैसे इसका एक माहौल बनाएं।
चलिए, बहुत अच्छी पहल आपने की है और अब बहुत कम समय रह गया 17 नवंबर के लिए, तो अब ज़ाहिर है कि आपकी एक अपील बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी, क्योंकि आकाशवाणी का ये जो मंच है, इसकी जो आवाज़ है वो पूरे देश क्या विदेश तक पहुंच रही है। अपेक्षा जी, क्या निवेदन करना चाहती हैं आप इस मंच के माध्यम से, क्या अपील है आपकी?
देखिए, सबसे पहले तो बहुत सारे चेंजेस आए हैं इस बार। इलेक्शन कमीशन आपके पास आया है। यूजुअली ऐसा होता है कि हम अपील करते हैं कि आप वोटिंग करने आएँ, लेकिन इस बार आउटरीच प्रोग्राम्स इस तरह से डिज़ाइन किए गए हैं, बहुत सारे चेंजेस लेकर आए हैं, तो बहुत जागरूकता सब जगह फैलाई जा रही है। यूथ, जैसा कि हमारे साथी आइकॉन्स ने कहा कि फ्यूचर हमारा यूथ ही है और वो जितने जागरूक रहेंगे उतना ज़्यादा बेनिफिट कंट्री को होगा। उनके साथ साथ जो हमारी ओल्डर जनरेशन है, जो कि पिलर्स हैं विजडम के, वो भी वोट देने के लिए you know बहुत आगे आने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे वीना मैम ने कहा कि जो नहीं आ पा रहे हैं उनके लिए भी हम स्पेशल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जब सब लोग मिलके कलेक्टिवली एक ही गोल की तरफ आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं तो इसका रिज़ल्ट बहुत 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 अच्छा और पॉजिटिव होगा। मेरी अपील पूरे भोपाल से, पूरे मध्य प्रदेश से यही है कि 17 नवंबर को उठते से ही आपके दिमाग में एक ही ख्याल रहना चाहिए कि आपको सबसे पहले वोट करना है। उसके बाद आप जो करना चाहें करें। अपने साथ अपने पेरेंट्स को, अपने सिस्टर्स को, जो भी वयस्क हैं जिनके पास वोटर आईडीज़ हैं, सबको कलेक्टिवली लेकर जाएं और एक नहीं बल्कि मल्टीपल फोल्ड्स में वोटिंग करें इस बार और अपनी सुपर पावर का यूज़ करें, अपनी सरकार खुद बनाएं। उंगली का सही प्रयोग इस बार ही किया जाना चाहिए। 17 नवंबर भोपाल करेगा वोट।
बिल्कुल सही कहा आपने कि अपने सुपर पावर को हमें पहचानना होगा और वोट देने के लिए मतदान केंद्र तक पहुंचना होगा। उषा जी, आपकी अपील क्या है?
वही जो अपेक्षा जी ने कहा है, वही अपेक्षा मेरी समाज से है, सारे बुजुर्गों से है, सारे यूथ जो पहली बार वोट डालने जा रहे हैं वो भी अच्छा अनुभव प्राप्त करें और सभी लोग मिलजुल के अपना अपना महत्व समझें कि आपको ये अगर गौरवशाली क्षण में शरीक होने का, इतिहास बनाने का अवसर मिला है तो अपना महत्व समझें, वहाँ तक पहुँचें, अब अड़ोस पड़ोस के लोगों को लेकर पहुँचें और इस मतदान को सफल बनाएं।
हाँ।
सौ प्रतिशत आप यदि मतदान के कार्यक्रम में भाग लेते हैं तो मान के चलिएगा कि एक अच्छी सरकार जो आपके देश का, आपके प्रदेश का, मोहल्ले का, गली का विकास करेगी, जिसका लाभ पूर्णतः डायरेक्टली आपको मिलना है, ऐसी सरकार आपको मिलेगी। तो मेरी पुनः सबसे करबद्ध प्रार्थना भी है, अपील भी है और सबसे मेरा कहना है कि आप इस महत्व को समझते हुए वोट अवश्य करें। 17 नवंबर की प्रातः सुबह आपको उठना है और आपका वोट एक सही सरकार को चुनने के लिए बेहद कीमती है।
शिवम, आपकी अपील क्या है?
मेरी यही अपील है, ख़ासतौर पे आपके माध्यम से आपके श्रोता जितने सुन रहे हैं उनसे यही कहूँगा, सारे युवाओं से यही कहूँगा कि जो आने वाला हमारा महापर्व है उसमें अपनी भूमिका अवश्य रूप से निभाएं। 17 नवंबर भोपाल करेगा वोट।
चलिए, हम समझते हैं कि आपकी जो अपील है वो ज़्यादा से ज़्यादा श्रोता उसको सुनेंगे और उसमें अपनी भागीदारी करेंगे। निनाद अधिकारी हमारे साथ आ गए हैं, है ना? पहले श्रोताओं को अपना परिचय दे दें।
नमस्कार, मेरा नाम निनाद अधिकारी है। मैं एक संतूर वादक हूँ और मैं म्यूज़िक में पिछले पंद्रह साल से काम कर रहा हूँ।
और म्यूज़िक में आप पंद्रह साल से काम कर रहे हैं और संगीत की जो ताकत है वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और संगीत तो आज थेरेपी के रूप में भी काम आ रहा है। ये मतदान वाले दिन इसकी थेरेपी किस प्रकार से काम करेगी और आप क्या भूमिका निभा रहे हैं इसके लिए?
मुझे लगता है कि एज अ यंगस्टर और as as a young musician जो मैं वैसी इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक यूथ तक पहुंचा रहा हूँ, तो मैं काफ़ी कनेक्टेड हूँ बीइंग अ यूथ और इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक को मैं यूथ तक पहुँचाने का जो काम कर रहा हूँ, तो मैं इसी के माध्यम से अपने यूथ साथियों को ये संदेश देना चाहूँगा कि ज़रूर से ज़रूर से वोट दें और मत जो है ये हमारा हक भी नहीं, हमारा ड्यूटी भी है।
हम्म।
तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है और इन इनके थ्रू मैं इस चीज़ के थ्रू मैं लोगों को बता रहा हूँ।
मेरा नाम मुस्कान अहिरवार है और मैं भी आइकन हूँ स्वीप डिस्ट्रिक्ट आइकन हूँ और मैं मैं एक बस्ती में लाइब्रेरी चलाती हूँ। जब मैं नौ साल की थी तब से मैं लाइब्रेरी रन कर रही हूँ और आज मेरे पास तीन हज़ार से भी ज़्यादा किताबें हैं और मेरी सारी बस्ती के जो बच्चे हैं वो यहाँ पे पढ़ने आते हैं।
हम्म। बताएं कि आप मुस्कान किस प्रकार से पहुंच रही हैं लोगों तक बताने के लिए कि वोट कितना कीमती है हमारा?
हम लोग सभी स्कूल में गए थे और ताकि मैं मैं खुद भी बच्ची हूँ और बच्चों से कनेक्ट हो सकें और बच्चों को अपने भले बड़े लोग बोलते हैं बट बच्चे लोग ये सोचते हैं कि ये लोग हमें क्यों बता रहे हैं, हमें ना वोट देना है ना कुछ करना है तो भी हमें क्यों बोला जा रहा है। तो यहाँ पे हम बच्चों को भी बता मतलब बच्चों को बताना चाह रहे हैं कि आप अपने पेरेंट को पेरेंट्स को फोर्स करिए, उनसे पूछिए कि आप वोट दे रहे हैं या नहीं।
हम्म।
तो हम सब बच्चों से कनेक्ट, मैं तो खास करके सब बच्चों से कनेक्ट हो रही हूँ क्योंकि बड़ों को बताने के लिए सब लोग हैं और उनमें तो बुद्धि भी है कि वो वोट दे सके, पर बच्चे भी पेरेंट्स को फोर्स करें कि आप वोट क्यों नहीं दे रहे हैं, आपको देना चाहिए और हमारी लोकतंत्र अच्छा बने, इस तरीके से मैं
आप कब वोट डालेंगी?
आ, मैं नेक्स्ट ईयर शायद नेक्स्ट ईयर।
अच्छा, तो अगले साल आप इसके लिए योग्य हो जाएंगी। तो आपने जब बच्चों को बताया तो उन्होंने किस प्रकार से मैसेज अपने पेरेंट्स तक पहुंचाने की कोशिश की है?
अभी मैंने पूछा तो नहीं है, पर मैंने जब दो तीन बच्चों से मेरी बात हुई थी जैसे कि हम लोग आजकल सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव रहते हैं तो बहुत सारे बच्चों के मैसेज आए थे लाइक मैंने स्टोरी डाली थी कि आपको वोट करना है तो बहुत सारे मैसेज आए मेरे पास थे कि आप मुस्कान दीदी आप और वो यहीं गर्ल्स स्कूल की ही लड़कियाँ थी जिन्होंने मुझे मैसेज किया कि आप परेशान मत होइए, हम जितने ज़्यादा होंगे हम सभी लोगों से बोलेंगे और अपने पेरेंट्स से कहेंगे वोट दें और ज़रूर दें, क्योंकि मुस्कान ने भी कहा है क्योंकि आप एक इंस्पिरेशन बन चुकी हैं हमारे लिए, लाइक ऐसा।
हम्म। हम्म। तो निनाद, एक मैसेज अपनी तरफ से क्या देना चाहते हैं आकाशवाणी के माध्यम से?
आकाशवाणी के माध्यम से मैं सभी यूथ को ये मैसेज देना चाहता हूँ, ये वोट है, ये वोट आपकी पावर भी है, आपका हक भी है और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। So as a responsible citizen of India आपको अपने देश को एक सही दिशा में ले जाने के लिए इस पावर का उपयोग सही तरीके से, रिस्पॉन्सिबल तरीके से करना है और देश को आगे बढ़ाना है।
चलिए, बहुत अच्छी बात हुई आपसे और उम्मीद करते हैं कि आपने जो अपील की है वो 17 नवंबर को जो लोकतंत्र का उत्सव होने जा रहा है उसमें बहुत ही कारगर सिद्ध होगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोग पहुंचेंगे मतदान केंद्र तक, अपने वोट का इस्तेमाल करेंगे और एक बेहतर और सशक्त सरकार बनाने में अपना योगदान देंगे। अपेक्षा जी, उषा जी, शिवम जी, निनाद और मुस्कान, आप हमारे कार्यक्रम में शामिल हुए और हमसे बातचीत की, उसके लिए हम आपको बहुत बहुत शुक्रिया कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपका संदेश दूर दूर तक पहुँचेगा।
17 नवंबर भोपाल करेगा वोट। 17 नवंबर भोपाल करेगा वोट।
मेरा नाम नेहा अहिरवार है।
लोकतंत्र के महोत्सव में आपको पहली बार मतदान करने जा रही हैं?
यस सर, इस बार मैं फ़र्स्ट टाइम वोटिंग करूँगी, उसके लिए भी मैं एक्साइटेड हूँ क्योंकि हमेशा घर में देखा है मैंने, दादा दादी, चाचा चाची, बुआ फूफा सब, मम्मी पापा सब जाते हैं, तो मुझे भी लगता है कि वोट डालना, उंगली पे जो निशान लगता है वो मुझे भी लगवाना है।
तो अपने जैसे बाकी जो दोस्त हैं जो पहली बार वोट डाल रहे हैं उनसे क्या कहना चाहोगी?
उनसे यही कहना चाहेंगे कि अपना मत दे के उनका सहयोग करें और देश को अपना आगे बढ़ाएं।